Hello दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर जानेंगे कि आयुष्मान कार्ड में नए मेंबर का नाम कैसे जोड़ें। अगर दोस्तों आपके घर में किसी मेंबर का नाम छूट गया है, आप उसे जुड़वाना चाहते हैं तो कैसे जुड़वा सकते हैं, उसी के बारे में आज की इस वीडियो के अंदर मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बताया। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए ताकि आप छूटे हुए मेंबर का नाम आयुष्मान कार्ड लिस्ट में जुड़वा पाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं और आप सबको बता देते हैं कैसे आप छूटे हुए मेंबर का नाम जुड़वा सकते हैं। दोस्तों आयुष्मान कार्ड की लिस्ट में नया नाम जोड़ने के लिए कुछ कंडीशन है। अगर वो व्यक्ति उस कंडीशन के अंदर है तो वो अपना नाम जुड़वा सकता है। पहली कंडीशन ये है कि उस व्यक्ति के यहाँ किसी का कार्ड बना होना चाहिए, यानी आयुष्मान कार्ड बना होना चाहिए। और दूसरी कंडीशन ये है कि उसका जन्म 2011 के बाद में हुआ है। अगर आप किसी बहू का यानी शादी हुई है उसका नाम जुड़वाना चाहते हैं तो उसके बाद मैरिज सर्टिफिकेट होना चाहिए और उसका भी शादी 2011 के बाद में होनी चाहिए। अगर आप किसी बच्चे का आप नाम जुड़वाना चाहते हो तो उसके बाद जन्म प्रमाण पत्र होना चाहिए और उसका जो जन्म 2011 के बाद में तभी आप आयुष्मान कार्ड की लिस्ट में उसका नाम जुड़वा पाएंगे। तो दोस्तों अगर आपके घर में या परिवार में या किसी दोस्त के यहाँ या फिर आपके किसी रिश्तेदार के यहाँ इस कंडीशन में कोई व्यक्ति है और आयुष्मान कार्ड में नाम जुड़वाना चाहता है तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए ताकि आपको पता चल सके कि कैसे आयुष्मान कार्ड में नया नाम जोड़ सकते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने आरोग्य मित्र या फिर अगर आपके पंचायत के अंदर, ग्राम पंचायत के अंदर कोई आरोग्य मित्र है तो उसके पास आप चले जाइएगा और वहां पर आप अपना आयुष्मान कार्ड में लिस्ट बढ़वा सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप लोग देख सकते हो ये जो वेबसाइट है यानी जो हमने यहाँ पर आईडी खोल रखा है आरोग्य मित्र की है, तो उसी के आधार पर मैं आयुष्मान कार्ड में नाम जोड़ूंगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पर ऐड मेंबर का ऑप्शन आ रहा है, यहीं से मैं उसका नाम जोड़ूंगा जिसका भी उस कंडीशन के अंदर होगा, यानी 2011 के बाद में जिसका भी जन्म हुआ होगा या शादी हुई होगी, तो दोस्तों हम उसका नाम यहाँ से जोड़ सकते हैं। तो क्या करेंगे, यहाँ पर आपको दिखाई पड़ा है ऐड मेंबर, में यहाँ पर क्लिक करूँगा। जैसे दोस्तों ऐड मेंबर पर क्लिक करूंगा तो आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। ऑलरेडी यहाँ पर स्कीम और स्टेट सिलेक्ट होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर PMJAY ID यहाँ पर आपको डालना होगा, यानी जो आपकी आयुष्मान कार्ड की ID है आपको यहाँ पर डालना है। उसके बाद आपको सर्च करना है। जैसे दोस्तों आप सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। दोस्तों आपने जिसकी भी आयुष्मान कार्ड की आईडी डाला है उसका नाम, जेंडर, YOB और आधार कार्ड वेरीफाइड है या नहीं, उसका आपको सारी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और इस साइड में आपको लिस्ट ऑफ मेंबर यानी लिस्ट में कितने नाम है वो चीज़ आपको देखने को मिल जाएगी। इस साइड में अप्रूव एड मेंबर यानी दोस्तों अगर आपने किसी का नाम जोड़ा है और अप्रूव हो चुका है उसका नाम आपको इस साइड में दिखाई पड़ेगा।
अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेगा, आपको यहाँ पर वाले टर्म और कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। आपको यहाँ पर आधार OTP या फिर आधार फिंगरप्रिंट को आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको इसे रीड कर लेना है और आपको यहाँ पर मैं सहमत हूँ यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों प्रोसीड करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेगा वेरीफाई आधार नंबर, जो वेरीफाई आधार नंबर है यानी जिसका हमने आयुष्मान कार्ड की आईडी खोला है उसी का यहाँ पर आधार नंबर डाल देंगे। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर आधार नंबर एंटर कर दूंगा। उसके बाद आपको नीचे दिखाई पड़ा है एंटर कैप्चा, आपको यहाँ पर क्लिक करके जो आपको कैप्चा चलता हुआ दिखाई पड़ रहा है उस कैप्चा को यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। जब दोस्तों वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। आपको यहाँ पर दिखाई पड़ा है आधार नंबर। दोस्तों हमने पर आधार OTP के थ्रू किया था इसलिए यहाँ पर इस तरह से आ रहा है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर जनरेट OTP पर क्लिक करूँगा। जैसे दोस्तों जनरेट OTP पर क्लिक करूंगा, जो भी मोबाइल नंबर हमारे आधार कार्ड से लिंक है उस मोबाइल नंबर पर OTP आ जाएगा और मैं यहाँ पर OTP को इंटर कर दूंगा। जैसे कि दोस्तों हमारे मोबाइल नंबर पर OTP आ चुका है, मैं यहाँ पर OTP को इंटर कर दूंगा। उसके बाद वेरीफाई OTP पर क्लिक करूंगा। जैसे दोस्तों वेरीफाई OTP पर क्लिक करेंगे तो आधार OTP authentication successful यहाँ पर आपको दिखाई पड़ जाएगा। आपको ओके कर देना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर आधार वेरीफाइड आ जाएगा और आपको ओके कर देना है। इतना करते आपको ऐड मेंबर का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। आपको ऐड मेंबर पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप ऐड मेंबर पर क्लिक करेंगे तो आप सामने एक दूसरा पेज ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर प्रूफ ऑफ रीजन यानी आप उसका प्रूफ देना चाहते हैं बर्थ सर्टिफिकेट का या फिर मैरिज सर्टिफिकेट का, या फिर अगर आपके किसी बच्चे का गोद लिया है उसका आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पर जो भी डिटेल यानी कि आप किस तरह से यहाँ पर आप मेंबर को ऐड करेंगे उस डिटेल को आपको पर डालना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर बर्थ सर्टिफिकेट को चूज करूँगा क्योंकि यहाँ पर मैं बच्चे का नाम जोड़ूंगा। तो दोस्तों बर्थ सर्टिफिकेट को यहाँ पर मैं चूज कर लेता हूँ। रीजन विथ यानी दोस्तों जिसका नाम आप जोड़ रहे हो उसके साथ संबंध क्या है, फादर का मदर का जो भी है आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर PMJAY ID यहाँ पर दी गई होगी, आपको डॉक्यूमेंट नंबर आपको पर डाल देना है, यानी आपको बर्थ सर्टिफिकेट का जो नंबर है यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद आपको नीचे मिल जाएगा डेट ऑफ बर्थ, यानी दोस्तों आपको बच्चे का जन्म तिथि डाल देना है। दोस्तों मैं जो भी डिटेल यहाँ पर डाल रहा हूँ एक डेमो को तौर पर डाल रहा हूँ ताकि दोस्तों आप लोगों को पता चल जाए कैसे हम आयुष्मान कार्ड की लिस्ट में अपना नाम जोड़ सकते हैं। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको पर दिखाई पड़ा है अपलोड डॉक्यूमेंट आप प्रूफ, आपको यहाँ पर अपलोड करना है बर्थ सर्टिफिकेट को जो भी आपने चूज किया है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट पर क्लिक करूँगा तो डॉक्यूमेंट अपलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। दोस्तों ध्यान रहे जो आप डॉक्यूमेंट को अपलोड कर रहे हो 200 KB के अंदर होना चाहिए, तभी ये डॉक्यूमेंट अपलोड हो पाएगा।
दोस्तों जब डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाता है तो आपको पर दिखाई पड़ रहा है डिटेल एज पर डॉक्यूमेंट, यानी दोस्तों आपके बर्थ सर्टिफिकेट में जो भी डिटेल है, नेम है, तो आप उसी तरह सेम सेम यहाँ पर फिल कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको पर दिखाई पड़ेगा जेंडर मेल है फीमेल है, तो आपको पर डाल देना है। उसके बाद उसकी YOB यानी आपका जो डेट ऑफ बर्थ का ईयर है उसको आपको पर डाल देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इतना ही करते आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, आपको पर दिखाई पड़ा है मदर नेम, उसका नाम क्या है मदर का, तो आपको पर एंटर कर देना है। उसके बाद आपको पर दिखाई पड़ा है फादर नेम, आपको उसके फादर का नाम डाल देना है, बच्चे का फादर का नाम आपको पर एंटर कर देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको दिखाई पड़ा है एंटर मोबाइल नंबर, आपको एक मोबाइल नंबर को यहाँ पर एंटर कर देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको सिलेक्ट टाइप पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फैमिली को सिलेक्ट करना है। इतना करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। अगर बच्चे का आधार है तो आपको वहाँ पर आधार पर क्लिक करना है, अगर आधार नहीं तो आपको do not have आधार पर क्लिक करना है। तो दोस्तों बच्चे का आधार है तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। उसके बाद दोस्तों आपको पर कंडीशन को पढ़ लेना है। उसके बाद मैं सहमत हूँ इस पर क्लिक करना है। उसके बाद प्रोसीड कर देना है। इतना करने के बाद आपको पर सिलेक्ट ऑथेंटिकेशन टाइप को सिलेक्ट करना है, फिंगरप्रिंट या फिर आईडी या आधार OTP को। तो मैं यहाँ पर आधार OTP को सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको दिखाई पड़ा होगा आधार नंबर डालने के लिए। तो दोस्तों आपको बच्चे का आधार नंबर को आपको पर इंटर कर देना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर बच्चे का आधार नंबर यहाँ पर एंटर कर दूंगा। उसके बाद आपको दिखाई पड़ा है इंटर कैप्चा, आपको जो कैप्चा चल रहा है उस कैप्चा को आपको पर एंटर कर देना है। उसके बाद आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो आपको पर दिखाई पड़ा है जनरेट OTP, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप वहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर OTP जाएगा, यानी दोस्तों बच्चे के जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर OTP जाएगा। OTP को आपको पर एंटर कर देना है। उसके बाद आपको वेरीफाई OTP पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको आधार OTP authentication successful दिखाई पड़ेगा, ओके करना है। जैसे ओके करेंगे तो यहाँ पर बच्चे की डिटेल आ जाएगी। दोस्तों मैं जो भी चीज़ बता रहा हूँ एक डेमो के तौर पर बता रहा हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है, आपको पर दिखाई पड़ रहा है रीजन नेम, यानी दोस्तों आपको जो नाम दिखाई पड़ रहा है उसके साथ रीजन क्या है, लेसन क्या है, आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों सिलेक्ट करने के बाद आपको रूरल या अर्बन को सिलेक्ट करना है, जो भी है आपको उसे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट ऑलरेडी सिलेक्ट होगा, आपको डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है, आपको क्लिक करना है और आपको यहाँ से अपनी डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेगा सब डिस्ट्रिक्ट, आपको पर अपनी सब डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना है, यानी आपको तहसील को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अपनी ग्राम पंचायत विलेज को सिलेक्ट करना है। तो अब आपको क्या करना है, आपको इतना सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर पिन कोड ऑलरेडी होगा और आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर राशन कार्ड यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर फिल हुआ था।
इसलिए दोस्तों आपको सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आप सामने कुछ इस तरह से आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। यानी दोस्तों जब आप ओके पर क्लिक करेंगे तो आपका जो भी डेटा है आगे फॉरवर्ड कर दिया जाएगा और 24 से 48 घंटा वेट करना होगा और जो भी आप आयुष्मान कार्ड में नाम जोड़ रहे हो वो नाम आयुष्मान कार्ड की लिस्ट में आ जाएगा और उसका आयुष्मान कार्ड भी बन जाएगा। दोस्तों आप इस तरह से नया नाम जोड़ सकते हो। I hope आपको पता चल गया होगा कैसे आयुष्मान कार्ड की लिस्ट में नाम जोड़ सकते हो और नया आयुष्मान कार्ड बना सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए दोस्तों मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।